वैसे स्टील हम 400 सेंचुरी से यूज कर रहे हैं, मतलब आज से 1600 साल पहले से हम स्टील यूज कर रहे हैं। सबसे पहले वर्ल्ड में चाइना ने स्टील यूज करना स्टार्ट किया। आज हम बात करेंगे स्टील सेक्टर के बारे में, समझेंगे पूरे स्टील सेक्टर को, कितने परसेंट सीएजीआर से स्टील सेक्टर बढ़ रहा है वर्ल्ड वाइड और इंडिया में। आज देखें तो जो स्टील का यूज है वो कितने जगह होता है, आप चेक कर सकते हैं अपने स्क्रीन पे, जैसे road, port, building, airport, railways, malls, हर जगह आज हमको स्टील का यूज देखने को मिलता है। अब देखें तो डे टू डे लाइफ में भी हम स्टील यूज, स्टील यूज कर रहे हैं। Grill, door, balcony, railing, cow shed, car shed, हर जगह फैक्ट्री, पाइप, सोलार प्लांट, हर जगह हम लोग स्टील यूज कर रहे हैं। नमस्कार, मैं अजीत सिंह स्वागत करता हूं आपके चैनल Thakur Capital में। एक स्टोरी है, एंड्रू कार्नेगी नाइनटीन सेंचुरी में उन्होंने एक ब्रिज बनाया स्टील का। उसके पहले देखें तो कंस्ट्रक्शन में ब्रिज बनाने के लिए वुड्स, लकड़ी यूज होती थी। स्टील का ब्रिज बनाने के बाद उन्होंने उसके ऊपर से ट्रेन दौड़ाई और उसके बाद लोगों ने कंस्ट्रक्शन में, कंस्ट्रक्शन में भी स्टील यूज करना स्टार्ट किया और उन्होंने बताया कि स्टील कितना स्ट्रांग होता है कंपेयर टू वुड। आज हम बात करेंगे ये वीडियो में वर्ल्ड स्टील मार्केट के बारे में। ग्लोबल स्टील प्रोड्यूसर कौन है, ग्लोबल स्टील कंज्यूमर कौन है, per capita average steel use क्या होता है वर्ल्ड में, एक्सपोर्ट कौन करता है वर्ल्ड में सबसे ज्यादा स्टील, इंपोर्ट कौन करता है वर्ल्ड में सबसे ज्यादा स्टील, वर्ल्ड में स्टील का मार्केट कितने परसेंट सीएजीआर से बढ़ रहा है, इंडिया में स्टील मार्केट की ग्रोथ क्या है, की डिमांड ड्राइव क्या है स्टील इंडस्ट्री में, गवर्नमेंट पॉलिसीज क्या है स्टील को लेके इंडिया में, इंडिया में कौन-कौन सी कंपनी है जो यह सेगमेंट में काम करती है, इंडिया कंपनीज को कंपेयर करेंगे हम लोग कि कौन-कौन सी कंपनी है जो एक दूसरे को कंपेयर करे कि कौन सी कंपनी बेहतर है, और उसके बाद हमारा व्यू क्या है और की टेक अवेज इस वीडियो से हम क्या लेके जा सकते हैं, सब कुछ। अब देखें तो वर्ल्ड स्टील मार्केट कितना बड़ा है। वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन का डेटा अगर देखें तो जो स्टील ग्रोथ है वो वर्ल्ड में 4.5% सीएजीआर से हुई 2021 में। 1855 मैट्रिक टन यूज हुआ स्टील। अगर 2020 के डेटा से हिसाब से देखें तो 0.1% की ग्रोथ थी बिकॉज ऑफ कोविड नाइनटीन।
और डिमांड जो है वो 2.2 परसेंट से ग्रो होगी 2022 में, एक ऐसा अजम्पशन है। 2019 और 2018 का डेटा देखें तो 3.4 परसेंट बढ़ा हुआ है कच्चे कच्चे स्टील का प्रोडक्शन। 2019 में एशिया ने 1740 मैट्रिक टन 1314 मैट्रिक टन कच्चा स्टील प्रोड्यूस किया था, जो कि वर्ल्ड का 2019 के डेटा के हिसाब से 70 परसेंट है। यह 2018 से अगर हम लोग कंपेयर करें तो यह 5.7 परसेंट इंक्रीज हुआ है। अगर हम लोग कंपेयर करें 2019 से 2018 का डेटा तो कच्चे स्टील में 19.4 परसेंट की तेजी देखी गई। तो चाइना हर साल वर्ल्ड में सबसे ज्यादा स्टील प्रोड्यूस करता है। दुनिया का 50 परसेंट से भी ज्यादा स्टील अकेले चाइना प्रोड्यूस करता है। 2019 के डेटा के हिसाब से देखें तो 1996 मैट्रिक टन स्टील प्रोड्यूस किया था चाइना ने। 2018 के हिसाब से ये 8.3 परसेंट की तेजी है। अगर बात करें 2018 में तो चाइना ने 50.9 परसेंट पूरे वर्ल्ड का अकेले प्रोड्यूस किया था स्टील और 2019 में 53.3 परसेंट। भारत दुनिया में स्टील का सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है। 2019 के डेटा के हिसाब से देखें तो भारत ने 111 मैट्रिक टन प्रोड्यूस किया था स्टील। अगर 2018 के हिसाब से कंपेयर करें हम लोग 2019 को तो ये 1.8 परसेंट की इसमें ग्रोथ दर्ज की गई। पूरे वर्ल्ड का, पूरे वर्ल्ड का second largest second largest producer होने के बाद भी पूरे वर्ल्ड का सिर्फ 6 परसेंट ही भारत प्रोड्यूस करता है स्टील। जापान दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा देश है स्टील प्रोड्यूसर में। 2019 के डेटा के हिसाब से देखें तो 99.3 मैट्रिक टन जापान ने प्रोड्यूस किया था स्टील, जो 2018 के डेटा के हिसाब से 4.8 परसेंट ज्यादा है। यूएसए चौथे नंबर पे आता है। यूएसए ने 2019 में 87.9 मैट्रिक टन प्रोड्यूस किया था स्टील, जो 2018 के डेटा के हिसाब से देखें तो 1.5 परसेंट की ग्रोथ दिखाती है। ग्लोबली कंज्यूमर कौन है, आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पे वर्ल्ड में सबसे ज्यादा स्टील कंज्यूम कौन करता है। हम लोग पहले 2010 का डेटा देखेंगे। 2010 का डेटा देखें तो चाइना ने 44.5 परसेंट कच्चा स्टील प्रोड्यूस किया था और 44.7 परसेंट फिनिश स्टील कंज्यूम किया। वहीं भारत ने 2010 में 4.8 परसेंट कच्चा स्टील प्रोड्यूस किया था और 4.9 परसेंट फिनिश स्टील यूज किया। ये 2010 की डेटा है। अब बात करते हैं 2020 के डेटा के हिसाब से। जैसे कि आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं, चाइना ने 2020 में 56.7 परसेंट कच्चा स्टील प्रोड्यूस किया और 56.2 परसेंट कंज्यूम किया। चाइना एक क्लोज इकोनॉमी है, तो चाइना इस, ये इतना स्टील क्यों कंज्यूम कर रहा है, क्या कर रहा है, ये बताना बहुत ही मुश्किल है।
अब बात करें per capita average steel use. अब देखें तो पर कैपिटा स्टील यूज क्या होता है। जैसे कि भारत का जो पॉपुलेशन है उस पॉपुलेशन में हम लोग टोटल, टोटल स्टील कितना यू, कितना यूज कर रहे हैं, अगर हम लोग डिवाइड करेंगे पॉपुलेशन से, पॉपुलेशन से तो एवरेज निकल के आएगा। जैसे एग्जांपल, अगर हमारी जो पॉपुलेशन है वो 100 है और हम लोगों ने 200 केजी यूज किया अगर स्टील, तो हर एक व्यक्ति ने 2 केजी स्टील यूज किया। इसको कहते हैं per capita use. World steel association का डेटा अगर देखें तो वर्ल्ड का जो एवरेज स्टील कंजम्पशन है पर कैपिटा वो है 224 किलो। भारत में अगर स्टील का पर कैपिटा देखें तो 2008 में ये था 46 किलो, जो 4.43% के हिसाब से बढ़ा है, और 2019 के डेटा के हिसाब से ये हो गया 74.10 किलो। मतलब इंडिया में अब 74 केजी पर, पर पर्सन स्टील कंज्यूम करते हैं। चाइना की अगर बात करें स्टील कंजम्पशन की तो 490 केजी पर पर्सन वहां पे लोग यूज करते हैं स्टील। एक्सपोर्ट कौन करता है वर्ल्ड में सबसे ज्यादा स्टील? तो 2019 में चाइना ने दुनिया का सबसे बड़ा स्टील निर्यात किया था। 2019 की अगर बात करें तो 62 million metric ton steel China ने एक्सपोर्ट किया। 2000 अगर अठारह की डेटा की बात करें तो ये 66.9 मैट्रिक टन था, जो कि 7.3% बढ़ा हुआ है। अब इंपोर्टर कौन है वर्ल्ड में स्टील का? यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका। यूएसए दुनिया का सबसे बड़ा इंपोर्टर रहा है 2019 में स्टील का। 26.3 मिलियन मैट्रिक टन स्टील इंपोर्ट किया है। अगर 2018 के डेटा के हिसाब से देखें तो 2018 में 13.8 मिलियन मैट्रिक टन यूज किया था। मींस 2019 में 26.3 मिलियन और 2018 में 30.8 मिलियन यूज किया था यूएसए ने, जो कि 15% से नीचे आया है स्टील यूज में यूएसए के। अब वर्ल्ड में स्टील मार्केट कितने परसेंट सीएजीआर से बढ़ रहा है? वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन की अगर हम लोग बात करें तो 2021-2022 का जो डेटा है, 2021 और जो 2022 का जो डेटा है उसमें 4.5% सीएजीआर से वर्ल्ड मार्केट जो स्टील जो स्टील का सीएजीआर है वो बढ़ रहा है, कंजम्पशन बढ़ रहा है। अगर देखें तो 18.55 मिलियन 2020 में था और ये बढ़ के 2022 तक 1896 मैट्रिक टन हो जाएगा, ऐसी एक एस्टिमेशन है।
इंडिया में स्टील मार्केट का ग्रोथ क्या है, अब ये देखते हैं। भारत 2030-31 तक 230 मैट्रिक टन स्टील कंज्यूम रीच कर जाएगा, ऐसा एक एस्टिमेशन है। 2021 में आज 93.3 मैट्रिक टन कंज्यूम कर रहा है इंडिया, और 2010 में यहां से जो ग्रोथ है वो डबल से भी ज्यादा होगी, ऐसा एक एस्टिमेशन है। भारत में स्टील कंजम्पशन एस्टिमेट 18% सीएजीआर से ग्रोथ करेगा, ऐसा एक एस्टिमेट है। 2021 से लेकर 2031 तक 18% सीएजीआर से बढ़ेगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट की डिमांड क्या है जो ड्राइव करते हैं स्टील इंडस्ट्री को। कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन से 40% का डिमांड आता है स्टील को, जिसकी ग्रोथ अभी हम लोग देखें रिसेंटली तो 20% टू 14% हो रही है इंडिया में। तो यहां से सबसे ज्यादा कंस्ट्रक्शन से डिमांड आता है जो कि 40% अकेले कंज्यूम करता है। फिर ऑटोमोबाइल, ऑटोमोबाइल की बात करें तो ऑटोमोबाइल सेकेंड लार्जेस्ट ऑटोमोबाइल है इंडिया पूरे वर्ल्ड में, और हर 5 साल में यहां पे ये डबल हो रहा है ऑटोमोबाइल का कंजम्पशन इंडिया में। उसके बाद बात करें ऑटो कंपोनेंट्स इंडस्ट्री की, जैसे कि व्हील्स, अलग-अलग चीजें जो बनती हैं ऑटोमोबाइल में, हैंडल्स, तो हम लोग देखें तो 5 साल में, लास्ट 5 साल में 19% सीएजीआर से ये भी बढ़ा है, और आगे लगता है कि ये इसी तरीके से ग्रोथ करेगा और हर 5 साल में ये भी डबल हो रहा है। और बड़ी-बड़ी कंपनी बाहर की जैसे टोयोटा, फॉक्सवैगन, अलग-अलग फोर्ड मोटर्स इंडिया में इंटरेस्ट दिखा रही हैं ऑटोमोबाइल सेक्टर में। अब बात करें infrastructures, road, railway, airport, government heavily investment कर रही है इसमें। 40% डिमांड आती है यहां से, जिसमें पावर सेक्टर में 200 बिलियन मतलब 1.5 लाख करोड़ इन्वेस्टमेंट करेगी इंडियन गवर्नमेंट। बाद में रेलवे में 80 बिलियन 60,000 करोड़ इन्वेस्टमेंट करेगी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। फिर रोड में 48 बिलियन 36,000 करोड़ इन्वेस्टमेंट करेगी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। पोर्ट में 9,750 करोड़ 13 बिलियन, एयरपोर्ट में 6,550 करोड़। तो ये देखें तो ये जो मेन है, ये इन्वेस्टमेंट, कैपिटल इन्वेस्टमेंट बूस्ट करेंगे स्टील को, स्टील के डिमांड को। अब बात करते हैं कंज्यूमर ड्यूरेबल की। कंज्यूमर ड्यूरेबल भी जो सेगमेंट है वो 10% सीएजीआर से बढ़ रहा है लास्ट 10 साल से, और आने वाले टाइम में भी लगता है ऐसी ही ग्रोथ होगी, जैसे फ्रिज, वॉशिंग मशीन, जितने भी कैपिटल गुड्स हैं उसमें। अब देखें तो oil and gas industry, oil and gas industry में सबसे ज्यादा पाइप्स यूज हो रहे हैं, गैस पाइप और ऑयल पाइप्स, जो 25% सीजीआर से बढ़ रहा है वो पूरे वर्ल्ड वाइड और इंडिया में भी। तो इसमें भी सबसे ज्यादा स्टील, स्टील यूज होगा पाइप्स बनाने में, और यहां से भी एक डिमांड मिलेगी स्टील को, ऐसा देख के लगता है।
गवर्नमेंट ने अक्टूबर 2021 में steel production link incentive PLI scheme launch की। देखें तो इंडिया ने रशिया के साथ एमयूबी एक रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए स्टील सेक्टर के लिए एमयूबी साइन किया, जिसमें कुकिंग कोल को यूज करेंगे वो। जून 2021 में ministry of steel and petroleum and natural gas mister Dharma Pradhan ने एक वेबिनार को एड्रेस किया था, जिसमें ईस्ट इंडिया को एक मैन्युफैक्चरिंग हब बनाया जाएगा। मतलब हम लोग देखें तो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मेटल 2020 में एक मिशन है कि आंध्र प्रदेश, झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, वेस्ट बंगाल, नॉर्थ में ज्यादा से ज्यादा वेस्ट बंगाल के साइड एक स्टील हब बनाया जाए, जहां से 75% से ज्यादा जो इंडिया का टोटल स्टील कंजम्पशन है वहां पे वो सपोर्ट करें और 2300 मैट्रिक टन ये 2030 और 31 तक पहुंचे, जिसमें 200 मैट्रिक टन सिर्फ इस, इस जोन से आए। जनवरी 2021 में ministry of steel and government of India ने साइन किया, मेमोरेंडम ऑफ एमओसी साइन किया economic trade and industry government के साथ, जापान के साथ, जहां पे वो बूस्ट करेंगे स्टील सेक्टर को ज्वाइंट वेंचर में। Union cabinet government of India ने अप्रूव किया नेशनल स्टील पॉलिसी एनएसपी 2017। देखें तो ग्लोबली कंपटीशन में स्टील इंडस्ट्री का जो 300 मैट्रिक टन इंडिया जल्द से जल्द रीच करे और जो पर कैपिटा यूज है वो 2030-2031 तक 160 किलो, हर एक पर्सन 160 किलो स्टील कंज्यूम करे, एक ऐसा, एक ऐसा फोकस किया है गवर्नमेंट ने 2030-2031 तक। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इंपोर्ट ड्यूटी रेज की है 2.5% कि हम लोग बाहर से कम से कम स्टील मंगवाएं और इंडिया में प्रोड्यूस करें। जो नेशनल स्टील पॉलिसी 2017 है उसमें thirty three hundred million metric ton, मतलब thirty three hundred million metric ton जो प्रोडक्शन हमको पहुंचना 2030-2031 तक, जो स्टील कंजम्पशन है वो 57 किलो से बढ़ के 74 किलो हो गया लास्ट 5 साल में। अब गवर्नमेंट फोकस कर रही है जो रूरल एरिया है वहां पे आज भी जो स्टील का कंजम्पशन है वो सिर्फ 19.5 किलो है और वो बढ़ के 2030-31 तक 38 केजी हो जाए। मतलब लोग ये देख सकते हैं कि गवर्नमेंट का फोकस है कि जो रूरल, रूरल एरिया है वहां पे एक अच्छा डेवलपमेंट, मतलब रोड और पोर्ट और रोड एयरपोर्ट्स, ये सब देखने के लिए मिले। As per Indian steel association, steel का जो डिमांड है वो 7.2% हमसे ग्रो होगा 2019-20, 2020-21 में। एक बहुत बड़ा स्कोप है पर कैपिटा स्टील कंजम्पशन बड़े इंडिया में इसका। अगर हम लोग देखें तो जो एवरेज कंजम्पशन है पर कैपिटा वो वर्ल्ड से बहुत कम है इंडिया में।
इंडिया में कौन कौन सी कंपनी है जो इस सेगमेंट में काम करती है, ऐसे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, ऐसी बहुत सी कंपनी है जो इस सेगमेंट में काम करती है। मगर हम लोग मेजर तीन कंपनी की बात करेंगे हमारे इस वीडियो में। सबसे पहले है जेएसडब्ल्यू स्टील। आज देखें तो 100 से ज्यादा देशों में जेएसडब्ल्यू स्टील काम करता है मैन्युफैक्चरिंग, और देखें तो highest strength and advance steel produce कर रहा है इंडिया में, पहली कंपनी है जेएसडब्ल्यू स्टील। कैपेसिटी की बात करें कि जेएसडब्ल्यू स्टील की कैपेसिटी क्या है, तो अभी 18 मैट्रिक टन पर ईयर कैपेसिटी है जेएसडब्ल्यू स्टील की। प्लांट देखें जेएसडब्ल्यू स्टील की तो तमिलनाडु, महाराष्ट्र, और आने वाले 10 साल में जेएसडब्ल्यू स्टील का टारगेट है कि वो 40 million metric ton per year reach करे। 2027, 2022 तक 27 मिलियन मैट्रिक टन रीच करने का टारगेट बनाया है जेएसडब्ल्यू स्टील ने। 2020 में ये 18 मिलियन मैट्रिक टन है। अब बात करते हैं लोग टाटा स्टील की। टाटा स्टील की जो कैपेसिटी है वो है 34 million metric ton right now. हम लोग देख सकते हैं कि जेएसडब्ल्यू स्टील का है 18 मिलियन मैट्रिक टन और टाटा स्टील का 34 million metric ton. Tata steel second, second largest steel producer है। अगर देखें तो हम लोग 26 कंट्रीज में टाटा स्टील काम कर रही है, 50 देशों में एम्प्लॉय, एम्प्लॉयमेंट दिया हुआ है टाटा स्टील ने। एक बहुत बढ़िया और बहुत बड़ी कंपनी है टाटा स्टील। उसके बाद बात करें तो हम लोग SAIL, steel authority of India, ये गवर्नमेंट के अधीन आती है कंपनी, गवर्नमेंट ओन कंपनी है। और यहां पे अगर स्टील सेल की बात करें तो सेल की जो कैपेसिटी है वो है 32 मिलियन मैट्रिक टन। तो हम लोग ये देख सकते हैं कि आप देख, देख सकते हैं स्क्रीन पे JSW steel 18 metric ton right now, Tata steel 34 metric ton और सेल 32 मैट्रिक टन। अभी की टेक अवेज क्या है, हमारा व्यू क्या है इस सेक्टर पे? गवर्नमेंट का टारगेट है पर कैपिटा कंजम्पशन 164 केजी 2030 2031 तक बढ़ाना, जो अभी 74.6 केजी है। तो हम लोग यहां पे देख सकते हैं कि एक बढ़िया डिमांड हमको आने वाले 10 साल में स्टील सेक्टर में देखने को मिलेगी। कंस्ट्रक्शन की बात करें तो कंस्ट्रक्शन जो सेक्टर है वो 12 टू 14 परसेंट के हिसाब से बढ़ रहा है। ऑटोमोबाइल सेक्टर हर 5 साल में डबल हो रहे हैं। ऑटो कंपोनेंट इंडस्ट्री हर 5 साल में डबल हो रही है। कंज्यूमर ड्यूरेबल 10% डबल डिजिट सीएजीआर के साथ बढ़ रहे हैं और आगे भी 10 साल तक डबल डिजिट सीएजीआर के साथ बढ़ेंगे, ऐसा एक एस्टिमेट है। ऑयल एंड गैस जो पाइपलाइन है वो 25% सीएजीआर के साथ बढ़ रही है इंडिया में। तो ऑयल्स में और गैस पाइपलाइन में स्टील का कंजम्पशन बहुत शानदार होगा, ऐसा एक एस्टिमेट है।
और ये बूस्ट करेंगे स्टील के डिमांड को। इंफ्रास्ट्रक्चर, जिस तरीके से गवर्नमेंट हैवीली हैवीली इन्वेस्टमेंट कर रही है इंफ्रास्ट्रक्चर पे, देखें तो कमिंग बजट में साढ़े सात लाख करोड़ सिर्फ कैपिटल एक्सपेंडिचर था गवर्नमेंट का, जिन पे वो खर्चा करेंगे। तो मतलब एक बहुत शानदार कैपिटल एक्सपेंडिचर मतलब एक बूस्ट करेगा कंस्ट्रक्शन को, डिमांड को और स्टील के कंजम्पशन को। अगर हमने आपके नॉलेज को थोड़ा सा भी इंक्रीज किया है, बढ़ाया है, तो जरूर इस वीडियो को अपने फ्रेंड और रिलेटिव के साथ शेयर करें। ये नॉलेज उनके साथ भी शेयर करें कि वो भी स्टील इंडस्ट्री में आने वाले टाइम में इन्वेस्टमेंट कर सके और एक अच्छा अपना पोर्टफोलियो बना सके। नमस्कार, धन्यवाद।